नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छे टिप्स बताने वाले हैं। खासकर यह उन लोगों के लिए काम आएगा जो कि अपने mobile phone के माध्यम से स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं। यदि आपका एजुकेशनल चैनल है तो आपको बहुत अच्छा काम आने वाला है। यदि आपका टेक से रिलेटेड है, किसी अन्य चीज़ से रिलेटेड है और आप अपने स्मार्टफोन में या अपने टैबलेट में स्क्रीन रिकॉर्डर का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए वीडियो खास है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपने स्मार्टफोन में शो पेन यानी कि show touch का ऑप्शन कैसे इनेबल कर सकते हैं, ताकि आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते समय जब भी आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो पता नहीं चलता है कि आप कहाँ पर क्लिक कर रहे हैं, कहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं, कहाँ पर लिख रहे हैं। चैनल है तो इसे इनेबल कर देते हैं तो आपको स्टूडेंट को पता चल जाता है कि हाँ सर यहाँ पर इस पॉइंट पर इस लोकेशन पर टच करें, यहाँ पर लिख रहे हैं। यदि आपका चैनल किसी दूसरे कैटेगरी से है, स्क्रीन रिकॉर्डर के माध्यम से कुछ भी एक्सप्लेन कर रहे हैं तो उस समय देखने वालों को ये पता चलता है कि हाँ बंदा ने यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर टच किया। पर आज के इस वीडियो में आपको यही जानकारी देने वाले हैं कि अपने स्मार्टफोन में इस सेटिंग्स को यानी कि इस टिप्स ट्रिक्स को कैसे इनेबल कर सकते हैं ताकि ताकि अपने स्क्रीन पर जो कुछ भी ड्रॉ करे वो दिखने वाले को स्पष्ट पता चले कि हाँ यहाँ पर टच किया जा रहा है, यहाँ पर ड्रॉ किया जा रहा है, यहाँ पर लिखा जा रहा है। तो चलिए चलते हैं अपने स्मार्टफोन पर, वहाँ पर आपको टिप्स बताते हैं। उसके पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अब तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए सीखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप एक बात को नोटिस कीजिए, अभी आप देख पा रहे होंगे हम अपने mobile phone के किस किस पॉइंट पर टच कर रहे हैं, वहाँ पर एक आपको एक गोलाकार बिंदु की तरह दिखने को मिल रहा होगा। तो इससे तो आपको स्पष्ट हो जा रहा है कि हम mobile phone के इस पॉइंट पर यहाँ पर टच कर रहे हैं। यदि कोई ऐसा एप्लीकेशन या ऐसा कोई लिखा हुआ चीज़ है जहाँ पर पूरा ब्लैंक रहता है, वहाँ पर आप टच करते हैं तो नहीं दिख पाता है कि आपने किस पॉइंट पर टच किया। और ख़ासकर एजुकेशनल चैनल वालों के लिए जब भी आप अपने स्क्रीन के माध्यम से पढ़ा रहे होते हैं, ड्रॉ कर रहे होते हैं, तो सामने वालों को यह दिखना चाहिए कि आप स्क्रीन के किस भाग पर ड्रॉ करने वाले हैं, कहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं। तो इसी सेटिंग्स को आज के इस वीडियो में बताने वाले कि आप इसे कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो सिंपल इसे इनेबल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, अपने mobile phone की सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद सीधा स्क्रॉल करके सबसे नीचे चले जाना है। यदि आपके mobile phone में डेवलपर का ऑप्शन दिया हुआ है सबसे नीचे तो कोई बात नहीं, अगर नहीं दिया हुआ है तो चलिए बताते हैं इसे कैसे इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद आपको बताएंगे उस सेटिंग्स क्या है। तो सबसे पहले आपके mobile phone में डेवलपर ऑप्शन होने, होना चाहिए, अगर नहीं है तो इसके लिए सबसे पहले आप आए अपने mobile phone के अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन का ऑप्शन सभी फ़ोन में रहता है। उसके बाद सिंपल आपको कुछ नहीं करना, इसी में एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे, इसी में आप देखेंगे थोड़ा ध्यान से तो एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा बिल्ड नंबर। तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना, इस पर आपको लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है। जैसे ही हम टैप कर पा रहे हैं तो नीचे आप देख सकते हैं एक पॉपअप लिखा हुआ आ रहा है कि no need developer mode has already enable, यानी कि हमारे फ़ोन में पहले से ऑप्शन इनेबल है इसलिए यहाँ पर ये लिखा हुआ आ रहा है। अगर आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं है तो यहाँ पर इस बिल्ड नंबर पर आकर के क्लिक करेंगे आप लगातार सेवन टाइम्स, तो आपका जो डेवलपर ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएगा। उसके बाद सिंपल आपको कुछ नहीं करना, फिर से चले जाना है आपको बैक, और जैसे ही बैक जाएंगे तो आपके mobile phone में अगर डेवलपर ऑप्शन नहीं होगा तो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद इसमें थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, अन्यथा आप चाहे तो यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, हम यहाँ पर दिखा दे रहे हैं।
यहीं पर आपको एक इनपुट में ऑप्शन देखने को मिलेगा शो टैब, यानी कि आप स्क्रीन के किस भाग में टच करें उसे इनेबल करने के लिए। तो फिलहाल आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में पहले से इनेबल है, इसलिए आपको दिख रहा था। यदि हम इसे ऑफ कर देते हैं तो अभी आपको पता नहीं चलेगा कि हम स्क्रीन के किस भाग पर टच करें। आपको पता चल रहा है? नहीं चल रहा होगा पता कि हम कहाँ पर टच कर रहे हैं, यानी कि हम किस पॉइंट पर टच कर रहे हैं आपको नहीं पता चल रहा है। यदि हम बोल करके यहाँ से पढ़ाए कि एनिमेटम या मिनियम, तब आपको पता चलेगा कि हाँ आपने इस पॉइंट को बोला है वहाँ पर। तो सिंपल इसे इनेबल करने के लिए आपको क्या करना होगा, हम भी भूल गए यार कहाँ चला गया है, इनपुट में था, हाँ यहाँ इनपुट वाली सेक्शन में है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है show touch, बहुत सारे फ़ोन में लिखा रहता है touch show. तो सिंपल आपको इसे ओपन कर देना है, यानी कि ऑन कर देना है। उसके बाद आपको स्पष्ट पता चल जाएगा कि आप अपने स्क्रीन के किस भाग पर किस तरीके से ड्रॉ कर रहे हैं, कहाँ पर पढ़ा रहे हैं। तो इस तरीका को इस्तेमाल कीजिए और आप अपने जो व्यूअर है उनसे अच्छे तरीके से इंटरेक्ट कीजिए। यही जानकारी थी जो कि हमने आपके साथ शेयर किया। वीडियो कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इसी तरह के और सारे वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।